तो सबसे बिले हम बात कर रहे हैं जो एनुटाइजमेंट में आपको भीजाता उसके बारे में राइट हमारी नई बैस 24 अगस्ट से सुरू हो रही है रात को दस बजे दस से गारा रात को चलेगा और एक लास आपको मंडे को क्लास आपको मंडे वेनज़डे और फ्राइडे पूरा पूरा लेटेस बर्जन हम कवर करेंगे जो से की फाइल हो मिंसर्ट जितने भी मेनू आपको दिख रहा है इस सारे आप्सेंस को हम आपके साथ करें उसके बाद आपको यहां हम बात करेंगे प्र टैस्ट्वोड इसमें हम आपको तरीप चार-पांच प्र टैस्ट् दिख रहा आपको यह पूल लेगा यह डेटा है इस डेटा पर हमने समरी किया समरी पर डैस्ट्वर बगाए डायनमिक डैस्ट्वर जैसे मैं यहां कंजूमर पर क्लिक करूंगा तो पुरी के पुरी रिपोर्ट कंजूमर का कॉर्डिंग कंबर्ड होगा इसी तरह कि कई सा इसमें कोई और स्टुडेंट नहीं होता है आपके अलाव आपको मैं टैमो दे रहा हूं ना से मुझी तरह से लेकिन क्लास जो कि ऑनलाइन लाइड क्लास होगी जिसमें आप कोश्चन पर पूछ सकते हैं बारा पंदर लोगों कहीं बैच होगा कोई बहुत बढ़ा पैच नहीं होगा इसमें 300 फॉर्मुले जैन एडवांस फॉर्मुले की बारे में डिसकॉस करें अब रहांस फॉर्म फॉर्मुले के मतलब हुआ फॉर्मुला का त्रिक भी जो एक जाम्पल के लिए माल लिए कि मैंने नाम इहां रिखा सुझी है अम मुझे हर एक लेटर को अलग-अलग सेल में इस तरह से टाइब करना है लेकिक्ष करना है तो जैनरली इसके लिए आप लगाई एक लिएग अब इसी तरह से मुझे यहां पर अगेन लगाने पर जितने लेटर उतने लगाने पर अब यह आपका डायनमिक नहीं है आपको हर बार लगाना पर रहा है कलके डेट में आपके पर डेटा बढ़ेगा घड़ेगा यह फॉर्मूला आपको इंक्रीज नहीं करें और यहां पर हम लेंगे और यहां पर हम लेंगे क्रेंगे रौ कितना चाहिए दो मैंने बोला लेन ऑफ टेक्स्ट जितना टेक्स्ट है उतना लेन चाहिए स्टार्ट एक से स्टार्ट हो एक स्टार्ट हो और यहां भी हमने करेंगे आपका देगे सुझीदार करेंगे नाम घड़ता है तो अटमेटिक घड़ जाएगा बढ़ता है जिसे मैं यहां पर माल लेजिए रवी वूशन तो देखिए रवी वूशन आगया अटमेटिक फॉम्मूला मैं इंग्रीज हो गया तो इस तरह के डाइनमिक फॉम्मूले तो छोटा सा इजांपल है बड़ इस तरह के जो डाइनमिक फॉम्मूले वह हम बताएंगे कि हम मैनुवल एक एक चीज ना करके हम अटमेट कैसे करें इसी तरह के सारे पावर क्यूरी जिसे कि कभी कभी डेटा हमें सही नहीं आता है उस डेटा को सही करके कैसे लाना वह हम बहुत सारे इस प्रश्व करेंगे डाइनमिक चार्ट के ऊपर डिवलपर टैम में बटन होता है बटन चार्ट कर उपर कैसे लगाए बहुत बढ़ा डेटा को कैसे चार्ट के अंदरा हम कम करें उसके बारे ने डिस्टास करें कि ठीक है ना कि एगग तो जो होते हैं उसके अंदर डिस्कर्स करें जैसे चार्ट में बताओ एक एक जाम्पल अपको दूँ जैसे मान लीजे कि में ये पास मंतली और यहां पर मैंने और यहां पर प्रॉफिट हो गए और यहां पर प्रॉफिट हो गए अजिस्कर्मने अब मुझे क्या करना है इसको इस तरह के दिखाना है कि इतना रवन जनेट हुआ इसके अंदर इतना परसेंटेज हुआ तो बहुत सा लोग क्या करते यह चार्ट में जोते हैं इसमें दिखा दो यह बिल्कुल गलत क्यों क्योंकि इसने यहां से इतना इन दोनों को जोड़ गया जबकि मुझे यहां दिखाना है कि 85 में 60 को रिप्रेजिंट करना है यह चीज़े चार्ट में हो ही नहीं हम क्या करेंगे इसके लिए यहां पर अलग यह बनाएं यहां पर यहां पर नानेंगे प्रॉफिट परसेंट जिसमे हम इसको डिवाइड करेंगे 85 से जिससे मुझे पास परसेंटेज पता चीज़ाएगा कि यह प्रॉफिट परसेंटेज है और यहां पर मैं लिखूंगा हंग्रेड परसेंट माइनस इसको सेलेक्टर और करते हैं अब इसके ऊपर हम अपना जो चार्ट है और यहां पर यहां इतना है इतना है इसको मैं करता हूं कर देता हूं कि अब इसकी कलर इस तरह से चेंज करेंगे जैसा लगेगा कि इसकी ऊपर तक जा रहा है तो इसको त्रह से डाइनमिक करेंगे ताकि आपको देखेंगे इस सारी चीज़ें कवर होगी इस क्लासें है ठीक है है हाला कि हमारी वन टू वन क्लासेश की फीट जो है आपका एक का तेन थाउजन एक का ट्वेंटी थाउजन है इसने जो है ओग में इसकी फीज़े है आपको शापे करनी है रहा है तो इस हुआ है तो आपको आपको करना होगा नहीं सेट हुआ है च्छी जो है लोब्टेड थाया तो अभा आप गृश्यव